HELLO STUDENTS, next हम देखेंगे Exercise 4.1 के लिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है, आई की पावर 9 प्लस आई की पावर 19। तो अब इधर देखो, मैंने क्या बताया था आपको, आप इसको इस तरीके से बदलो कि ये मतलब स्क्वायर की फॉर्म में आ जाए, क्योंकि मुझे आई स्क्वायर की वैल्यू पता होती है माइनस वन, है ना। तो आई स्क्वायर की पावर 4 लगा दूं तो फोर टू ज़ा एट हो जाएगा, लेकिन 9 है तो एक आई बच गया तो उसको आई सिंगल छोड़ दो। यहाँ, यहाँ देखो आई की पावर 2 के ऊपर क्या लगाऊं कि 19 के अपने पास पहुंच जाए, 9 लगा दूं, टू नाइन ज़ा एटीन हो जाएगा, एक आई बचेगा उसको यहाँ छोड़ दो। आई की पावर 2 मतलब माइनस वन की पावर 4, आई की पावर 2 मतलब माइनस वन की पावर 9, माइनस वन की जो माइनस वन जो है, माइनस वन के ऊपर इवन नंबर है, माइनस वन के ऊपर क्या है, माइनस वन के ऊपर इवन नंबर है। इवन नंबर का मतलब क्या होता है आपके पास पॉजिटिव, तो ये आई का आई रह जाएगा। यहाँ पे ऑड नंबर है तो माइनस आई, दोनों कैंसिल आउट होके how much we get, we get 0। Question number second complete.